होश यार, तुमने जोधा बेगम को यहाँ आने का पैगाम बेजाया नहीं? गुलाम ऐसी गुस्ताखी कैसे कर सकता हुजूर? हमने जोधा बेगम को पैगाम दिया था, कि आप उनसे मुलाकात करना चाहेती हैं. तो फिर वो अभी तक आई क्यों नहीं? प्रणाम रुक्या बेगम, आपने हमें याद किया हूँ? हाँ बेगम जोधा, आईए, तश्वीफ रखिये, हम आपसे कोई जरूरी गुस्तगू करना चाहते हैं, आईए? कहिए, क्या आपके बिल में जलाल को लेके कोई जज़बात है? नहीं, हम आपका प्रश्न नहीं समझ पाएं. चलिए, हम सीधे सीधे आपसे पूछते हैं, अब जब सब जान चुके हैं, कि आप जलाल के बच्चे की मा नहीं बनने वाली हैं, तो क्या आपको इस बात का अफसोस है? कि आप जलाल के बच्चे को जर्म नहीं देने जा रही हैं? हमने जलाल की आसू भरी आखे देखी और आपकी भी आखे देखी जो जलाल को एक तक देखे जारी ती amzen जिनमें जलाल के दर्द के लिए दर्द उम्डा हुआ था कहीं इतने दिलों के साथ के वजर से आको जलाल से महब्रत तो नहीं हो रहे है पूरा एपिसोड देखे जी फाई पर तहीं आपको उस रात का अफसोस तो नहीं हो रा कि उस रात जलाल ने आपको छुआ क्यों नहीं एक साथ आपके मन में बहुत सारी प्रश्णों मड़ गए हैं रुकया बेगम सच कहें तो हमें बहुत प्रसंता है कि शैंशा ने अपना वचन निभाया और हमारा मान रखा हाँ भरी सभा में उन्हें इतना भावुख देखकर हमें भी दुख हुआ और ये भी सच्छे की कदाजित अब हमें उनसे गिर्णा नहीं है क्योंकि उन्होंने अपना कर्तब वे निभाया हमें कलंकितोंने से बचाया और भरी सभा में हमारा मान रखा और इसके लिए हम उनके आभार ही है फरन्तो हमारे आभार को प्रेम समझने के आप बहुत बड़ी भूल कर रही है रुकया बेगम हमें तो इस बात की प्रसंता है कि आज भी वो हमारे निकट नहीं है बलकि आपके सबसे अधिक निकट है चलो अच्छा है हमें लगा था कि आपको जलाल से महबबत हो गई है हम जलाल के साथ किसी भी औरत को बरदाश्ट कर सकते हैं लेकिन ये परदाश्ट नहीं कर सकते कि हमारे अलावा जलाल किसी और से महबबत करें प्रेम होना और पास में रहना दोनों बहुत बिन्न बाते हैं रुकया बेगम आपने हमसे इतने सारे प्रश्णी किये अब एक प्रश्ण हम आपसे करते हैं बताएए कि क्या आप तचमे शहिन्षा से प्रेम करती हैं यह एक ऐसा बेहुदा सवाल है प्रश्ण तो प्रश्णी होता है उतर दीजिए ना, बताएए आप शहिन्षा से प्रेम करती हैं इसलिए तो हम उनकी बेगम हैं और हमेशा बने रहेंगे यह हमारे प्रश्ण का उत्तर नहीं है, आप हमें इस बात को उत्तर दीजे कि क्या आप तच में शेहनशा से प्रेम करती हैं, वो हमारे बच्पन के दोस्त हैं, नहीं, यह प्रश्ण ना तो हम एक बेगम से पूछ रहें, ना ही शेहनशा की बच्पन की दोस्त से, यह प्रश कि जब आप उनकी मित्र ना रहे या फिर आप उनकी बेगम ना रहे क्या तब भी आप उनसे उतना ही प्रेम करेंगी क्या तब भी उनकी प्रसंता में आप प्रसंद होंगी बस बहुत बोल चुकी आप जो धावेगा अब बस हुआ हम जलाल को चाहते हैं, कितना चाहते हैं, क्यूं है और कब से चाहते हैं इन सब बातों की सफाई देने की हमें कोई जरुवत नहीं है नहीं आपको, और नहीं अपने आपको, आप चाह सकती है भुलाय पिस आप ही ने ता और भा़र पिस भी बहुँत पेच रिए ठीक है हम तो चले जाएंगे फरन तो जाते जाते हम आपको एक बात अविश्य कहना चाहेंगे चाहना और पाना दोनों में बहुत बड़ा अंतर होता है रुगया बेगम बेशक उतना ही फर्क जितना जलाल और आपके रिष्टे में अब हमारी छोड़िये हम तो पहले से उनसे दूर हैं परन तो आप तो उनकी बच्छपन की मित्र हैं तब भी आप हमारी इस प्रश्ण का उत्तर नहीं दे पए कि आप शेहनशा से प्रेम करती है या नहीं तो किया बेगम आप हमें तो नहीं कह पाई तो अपने आपको योत पर अवश्च दीजेगा कि क्या वाके में शेहिंशा से प्रेम करती है या शेहिंशा की बेगम बनी रहने से अब समझ में आया कि शेहिंशा इतने बड़े सामराजी की बागदूर को कैसे समालते है जो पतंग की दूर इतने अच्छे से समाले वो हर दूर को समालना जानता होगा न ये लिजे रहे रहीम संभाल के पतंग नीचे गिर जाएगी अब आगे से ध्यान रखना दोर भली हाथ में हो पर अकर जरा सब भी ध्यान भटका तो पतंग कटकर नीचे गिर सकती है समझे बहुत खूब जोधा बेकम अब आका मज़ाज अच्छे से समझती है हमने सुनाए कि आप परिंदों को उतना ही चाती है या फिर आप हमें उनसे जादा चाहने लगी या फिर आपको हमसे कोई बात करनी है जो आपको हमारे पास आने का बहा न ढूनना पड़ा आपके दोनों ही अनुमान ठीक नहीं है और वैसे भी बेगम हैं आपकी आपसे बात करने के लिए हमें बाहना ढूणने की क्या विशक्ता है कर ये क्या कहना चाहती हैं हम आपसे कहना चाहते हैं कि बक्षी बानू बस जो था वेकम बक्षी बानू आपके साथ हमारी भी कुनेगान है बताव शेंशा हमने आपको इससे सदा देना का हुकम दिया और बताव भाईचा हमने खुद भी इससे सदा दी इनसाफ के साथ साथ ये मामला भी खतम होके आप खुदा के लिए अब हमारे सख्मों पे नमक छड़कना बंद करतीचे शेंशा हम तो बस इतना कहना चाह रहे हैं कि जो था वेकम हमने कहा आना कि इस मामले पर कोई बात नहीं करेंगे और आप भी बख्षिबानों के बारे में सोचना बंद करतीचे चोटिया में फिर सब पतर निच्चे जा रही है हम सबको याद दिला दे कि कुछ दिनों में जलाल की सालगिरा है महल में बहुत गम बरस चुका है हम चाहते हैं कि इस सालगिरा का जशन ऐसा हो कि उसकी खुशी में सारे गम छुप जाए पहले रुकया बेगम का बच्चा गिरा इस जोधा बेगम को जरिया बना कर जलाल की उमीद तोड़ी गए अब हमारी कोशिश रहेगी जलाल बीते हुई बुरी यादों को दफन करके आने वाले कल की खुशाल रोश्टी को महसूस करे मलिका आजम से हम उत्तफाक रपते हैं आप बेफिक्रे रही पयारी में कोई कमी नहीं छोड़ी जाएगी रुकया बेगम हम उमीद करते हैं कि हर साल की तरह इस साल भी आप जलाल के लिए कुछ खास कुछ नया करेंगी आप फिक्र मत कीजिए हम कोई कसर नहीं छोड़ेंगी और हाँ, आप लोग सब भी हमेशा की तरह शेहनशा कुन का मन पसंद तौफा ही दीजिएगा बेशक, सब कुछ हर साल की तरह ही होगा सिवा एक चीज के इस साल बक्षी बानोस जशन में शामिल नहीं हो इसन भावी जान मानिकाय आजम बजा फरमाती यह जशन हम शेहनशा की खुशी के लिए कर रहा है तो बक्षी बानों की वहां माच उँझी शेहनशा को परिशान कर सकती है और जतना हम जलाल को जानते हैं वो भी बक्षी बानों को वहां पसंद नहीं करें तैं लेकिन अमे जान शाहिंशा ने तो बक्षी बानों की सजा माफ की है नहीं सलीमा बेगम बक्षी बानों माफी के लायक नहीं है हमने जैसा कहा है वैसा ही होगा हमारे हुक्म की तामील हो आजा सब के बीच यहाँ कुछ ऐसे हैं जो पहले जंग में जा चुके जो जंग लड़ चुके और कुछ ऐसे भी हैं जो पहली बार जंगे मैदान में कदम रखेंगे लेकिन जो एक बात कायम थी है और हमेशा रहेगी वो यह कि आप सब मुगल संतिनत के सिपाई हैं जिसने कभी शिकस्त नहीं खाई और हमें भी हमेशा फटह चाहिए इसे जो एक सवाल हमाई जहन में है जो हमें आप सब से करना है आज वो हम आप से करेंगे कि आप सब के लिए क्या माईने रखता है जंग में दुश्मन का खून बहाना या मरते हैं तम तक लड़ना गलत हमने आप सब की गुर्बानी कभी नहीं चाही आप सब को मुगल सर्थनत की फाच के लिए चुना गया है उन्दा तालीम दी गई है बेतरीन अतियार दिये गए हम कभी नहीं चाहेंगे कि आप बेफ़जूल में अपनी जान खच करें मुगल सर्थनत के किसी भी सपाई की जान इतनी सस्ते नहीं जो इतनी आसानी से खच कर दी जाए आप सब को मुगल सर्थनत की इंफासत करनी है उसके दुश्मन से जंग लड़नी इसके दुश्मन का खून बहाना है लेकिन हम चाहते हैं कि आप में इतनी समझ हो यह जरूरी भी है बड़ी अम्मी समय समय पर घोड़ी के लगाम खीचनी चाहिए नहीं तो उसे मकालता हो जाता है कि इसके उपर कोई सवार नहीं बड़ी अम्मी जब सुवज़ सुवए हम रहीम के साथ पतंग उड़ा रहे थे तो हमें एक बात महसूस हुए कि पतंग उड़ाते वक्त उसकी दोर हातों में उन्हें के साथ साथ नजर उस पर हो निशाई क्योंकि अगर नजर अठी तो कब उसे कौन काट ले जाएगा पता भी नहीं चलेगा इसलिए जब तक पतंग शान से उड़ेगी लोग आपकी और देखेंगे आपकी वावाई करेंगे लेकिन जैसे ही पतंग के देगी जैसे ही आपकी नजर उस पर से अठीगी उस गिरते हुई पतंग के साथ साथ लोग आपको गिरी हुई नजर से देखेंगे ये बगल सतनत की फौच उसी पतंग की डूर की तरह है, जो हमेशा हमारे हाथों में रहेगी, हमारी नसर हमेशा इन पर रहेगी कि यादा आए वो दिन जबाब चुटी से इतने से अरब देखें अब बढ़ते दिन आपके काबिलियत आपकी शुर्त बढ़ती जा रही है, पक्र है हमें जलाल आए दिन हमें आप पर पहले से ज्यादा फक्र होता है, हमानते हैं कि आपके रगों में हमारा कून नहीं है ले अरे दूद में आपको पाला है, पक्र है हमें जलाए कि हम आपकी अम्मी हैं, बड़ी अम्मी, अल्ला करेगा, आपका मुस्तक दिल और और रोश्त है, सब आपी की महपत और आपी की सीखें बड़ी अम्मी, आईए भाईजान हम ये, हम आपको कहे चुके हैं कि आपका चैरा भी नहीं देखना चाते तो फिर क्यों आई हैं आप यहाँ, भाईजान, हम आपके लिए तौफाल आए हैं, कुछ नहीं चाहिए हमें, अब पहले ही बहुत कुछ दे चुके हमें, इससे पहले कि हम अपने गुस् इसलिए हम कह रहे हैं, चले चाहिए यहां से क्षमा चाहते हैं, शेच्छा, आपके अनुमति के बिना हम आपके कक्ष में आएं, पर हम आपसे विनिति करते हैं, आप बक्षी बानु को क्षमा कर दीजिए, भाई हैं आप उनके, उनके अपरात का, जो तो एकम इस पारे में हम आपसे कुछ बिवात नहीं करना चाहते हैं, हमने आपको उनको सजा देने का मौका दिया था, अब उस मौके का इस्तमाल कर चुकी हैं, अब ही हमारा साथी महाना है, हम नहीं चाहते कि आप इसमें दखल दें, तो बहतर होगा अब नहीं चाहते हैं, हमने कहा हैं न जो दवेकम, यह हमारा साथी मामला है, हम इस मामले में आपका दखल नहीं चाहते हैं, जहन्शा, अब राथ के लिए अपराधी को दंड मिलना चाहिए, यदि किसी और को इससे पीड़ा हो, तो वो दंड उचित नहीं है, न्याय ठीक से नहीं हुआ है, पक्षी बानु से नाता तोड़कर, आपना केवल उन से क्रोधित है, बलकि अपने आप से क्रोधित है, हम से क्रोधित है, पुरे संसार से क्रोधित है, इसलिए हम आपसे विरति करते हैं, उन्हें एक ख्षमा कर दीजिए, ख्षमा करना बहुत बड़ी वीरता की बात होती है, शैच्छा, कर दीजिए उन्हें एक ख्षमा, जोधा, पता है जोधा, सारे महल में शैंच्रा के जन्म दिन के उत्तव का वात्ता बड़न है, रसोईगर में पकवान बन रहे हैं, अतितियों का आगमन हो चुका है, सब और तैयारिया हो रही है, सब को यही सूच रहा है, कि शैंच्रा को प्रसन में कैसे किया जाए, मोती, हम, धनी किनको तु देख, काना के मूर्ती, मूर्ती नहीं, ये बासुरी और मौरपंक, जो शैंच्रा ने हमारे जन्म दिन पर हमें भेट में दिये थे, सबसे अधिक उन्होंने हम पर विश्वास किया, और सब के सामने हमारा मान भी रखा, मोती, हम कब से सोच रहे हैं कि शैंच्रा के जन्दिन पर, हम उन्हें कोई ऐसी भेट दे, जो जीवन भर उन्हें समरन रहे, पर हम समझ ही नहीं पा रहे हैं कि ऐसा क्या दे, सब कुछ तो है उनके पास, सर्व साधन, सर्व शक्ती, महमंगाजी और रुकया बेगम भी उन्हें कोई नो कोई अन्मोल भेटी देंगे, रियासत के सभी राजा और कई सारे सुबेदार भी उन्हें बहुत सारी भेटे देंगे, एसे में हम उन्हें ऐसा क्या दे जो ने जीवन भर इसमरन रहे, परनतों जोधा, खुछ तो दे नहीं होगा ना, और हम चाहते हैं कि हमारी सकी ऐसी भेटे जो सबसे हमोले है, सबसे हट कर, अब हमारी बुदी तो इस होती है जोधा, तुमी कुछ सोचो ना, बाश्या को सालगरा है मुबारक हो, हुजूर पर हमेशा फुदा की रहमत बनी रहे, जनन दिन बहुत-बहुत मुबारक हो जलाल, शुक्रिए, असाल की तरह तुम हमारा जन्दे नहीं बोली और हम उपनी रस्म नहीं परे, हम सबसे पहले तुम्हारे पास आएं रुके, तुमने हमें मुबारक बात दे दी, बताए हमारा तौफा काए, तौफा लाने में हमें बहुत महनत की है, तो उससे पाने में, आपको भी थोड़ी जहमत करने होगी शहिंशा, क्या करना होगा आपने, वही, जो आपको बेहद पसंद है, पहेलियां भूजनी होगी, और कुछ पहेलियां भूजने के बाद, आप तौफे तक बहुट जाएंगे, हर एक पहेलि, आपको एक सीड़ी उपर ले जाएगी, सीधे सीधे हमें तौफा क्यों नहीं दे देती, क्योंकि मेहनत करने के बाद, तौफा मिलने के जो खुशी होगी, वो बेहदी कीमती होगी, चलिए, हम आपके लिए ये खेल थोड़ा आसान कर देते हैं, हर पहेली आपको अपने अजीज तक ले जाएगी, और उसके पास होगी अगली पहेली, और आखिर में रहीम आपको आखरी पाइदान तक ले जाएगे, मैं लगता है कि तौफा बेहदी खाश है, ठीक है बताई हमारी पहेली पहेली, ठीक है, तो सुनिये, जाएए ढूंडिए उनको, जिसने दी जिन्दगी आपको, अगली पहेली वही से मिलेगी जनाब को, जिसने हमें जिन्दगी दिए मतलब हमारी अम्मी चाद, मलिक आयासम, तो पहले रास्ता हमें उन से मिलेगा ठीक रोके हैं हम चाहते हैं और अपने तफ़ा लाने के बाद शुक्रिया जागर ने आपके पास आते हैं ऐसे तफ़ा देने का यंदास हमें बहुत अच्छा लगा लीजिये शाहिंशा ने तो चुक्ती में पहली पहली सुझा दी हमने बनाई यह ऐसी थी क्योंकि हम चाहते हैं जलाल जल्द से जल्द हमारे तौफे तक पौठे चन्मतिन की बदाई हो शाहिंशा शुक्रिया क्या आप हमें हमारी जल्द के मवालक बात नहीं देगे बदाई हो सिर्फ बदाई की उम्मीद नहीं थी अब हमें हमारा तौफ़ा देंगी या आप भी कोई पहली बताएंगे कैसी पहली ना हमारी पास कोई पहली है और ना ही कोई संकेत क्या वाख है ये नहीं कुछ नहीं मालूम या ये हमारे साथ मजाग कर रही है शैंशा हमारी पूजा अधुरी रह गई है यदि आपके आज्या है तो पूरी कर ले ये जो आप भी कह रही थी जोदा वेगम इसका मतलब क्या है इसे क्यों देख रहे हैं आप हमें हम तो बस जानना चाहते थे कि आप क्या क्या रहे हैं हमारे तोफ़त त्यार है आप खमक अनकार कर रही थी देखे दूसे ही क्या है ये हमारे तोफ़ा है नहीं परन्तु इसे पहन कर आप अपनी वास्तविक भेड तक पहुच पाएंगे इसे पहन कर आप अगरा की प्रजा के मध्धी जाएंगे और उनके महत्वकों उनकी आवश्यक्ताओं को समझेंगे तब ये आपको अपनी भेड मिल पाएगी दिकत क्या है आप और्तों की कोई चाहता है महां जाएं कोई चाहता है महां यहां वहां रुके बेगम चाहती है कि महल गुमें और हां आप चाहती है कि माकरा के बैसार में घुमें ठीक है हम पैन निहेंगे से देखते हैं वहारी किसमत में क्या लिखा है अप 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 अरे आप आदाव आईए ना बहुत अच्छे बर्दम बनाती है शुक्रिया आईए अन्दर आईए अमी अमी सुनिये आपको कहा बिठाओं हमारे घर तश्रीफ रखिए हुजूर आपके खिदमत में पेश करने के लिए हम गरीबों के पास कुछ नहीं है आपके पास बहुत कुछ है हमें पेश करने के लिए ये तो आपका बड़पन है आपने इस बच्ची को खुश कर दिया इतना बड़ा तहुफा देकर हम गरीबों पर अपना करम फरमाया आपने ऐसे करम हमेशा फरमाते रहेंगे पर एक बास मज में नहीं आई आपके काम अच्छा चल रहा है पर ये तंगी क्यों क्या बताएं हुजूर इसके वालिद को नशे की लत है उसी में सारी कमाई चली जाती है अच्छा आपके शोहर का है वो बैठे है बैठिये हुजूर बहुत खूब सही प्यादा मिलाया हमें शराब उसकी कमजोरी है और इस कमजोरी का हम ज़रूर फाइदा उठाएंगे बैठिये है हाँ क्या बात है परेशान लग रहे हो हुजूर मैं वो मैं मैं वो मैं खैर हमारे पास आपकी हर मुश्किल के लाज है कभी हमारे साथ बैठो हमें भी आपकी तरह शराब का शोग है हुजूर कहां आस्मान कहां बंजर जमीन कहां मैं कहां आप मैं तो आपके पैरों की धूल भी नहीं हुजूर फिर भी ये नाचीज आपकी क्या खिदमत कर सकता है देखा अपने अभी अब राजा चंदरकुप्ट की बात कर रहें थे लेकर हमारे आगरा में लोग उतने ही खुश है अपने शेंशा की जन्दन के खुशिया मना रहे हैं अगर इन्हें मालूम होता कि हम इनके बीच में हैं तो यह हमें अपने कंदों पर ही उठा लेते हैं क्योंकि आपके पास आपकी तलवार और राज मुकुट नहीं है यदि दुणहों अपके पास होते तो लोग आपको पहचान लेतें नगी ने का मतलब है क्योंके भर्लवार हमारे सुम्शीर कोमें होतिएंएं महत्व नहीं को आपकी तलवार और कि मुकुट से आपकी प्रजा आपसे डरती है तो फिर भी ठीक, लोगों को डर्णना चाहिए शहनशा से तो फिर आपको ये मानने में का समस्या है कि वास्तविक महत्वाप की तलवार और आपके मुकुट का है कभी कभी हम आपकी बात समझ नहीं पाते हैं जो धावेकम अरे शहनशा आप हमारे गाओं में भेज बदल कर सलगेरा मुबारग हो शहनशा अरे चलो भाई चलो शहनशा हमारे गाओं में है देखा अपने जो धावेकम इन्होंने अमें बेना लिबास की पैचान दिया आप वही देख रहे हैं जो आपको प्रतेक्ष दिख रहा है आप वो ही समझ पा रहे हैं जो इनके मन में छिपा हुआ है आपकी प्रतीब भये अब क्या खाएंगे आप जोधा बेकम देखी यह लोग कितने खुश है अब यदि आप अपनी आत्म प्रशंसा में लगे रहेंगे तो भेट पाने में विलंभ हो जाएगा अब चले जोधा बेकम बहुत प्यास लगे आपको तो अभी प्यास लग रही है परन्तों इनकी तो सबसे बड़ी समस्या ही प्यास है उनकी समझे नहीं समझ जाएंगे तनिक इनसे बात तो कीजिए कि ये भी हमारे तौफे तक पहाँचने के कोई पहली है यही समझ लीजिए आपकी शहंशा आपके सामने खड़े हैं आप इनको बधाया दे सकते हैं सलाम सलाम शहंशा साल गिरा मुबारक हो अल्ला आको लंबी उम्र दे शहंशा चलाल अदिन जिन्दाबाद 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 मैं जोधा वेगम ने बता या कि आपको किसी किसम की दिक्कत है बताए आपकी ज़रूरत क्या है पानी पानी हुजूर्द हमारे एलाके में पानी की बहुत किलत है शेहन्शा सिर्फ एक ही कुए है और वो भी दूसरे गाउं में लेकिन उसमें भी पानी कम हो गया है पानी का बंदोबस हो जाए बस और हमें कुछ नहीं चाहिए उपर वाला आप पे करम करेगा अगर आपकी ये दिक्कत है तो अपने इस दिक्कत को दिवाने आम में क्यों नहीं रखा कई बार आयत है हुजूर बगर आप तक पहुँचने पाए अगर शाम तक आपके गाउं में कुवा खुद जाएगा हम आपको जबान देते हैं कि आज की बाद आपको किसी किसम की कोई तकलीप नहीं होगी कुवा खुद जाने तक हम पानी के बद बस खुद तैख करेंगे क्योंकि पानी पिलाना अल्ला की बंदगी होती है और हम ये तैख करेंगे कि अगली बार आप सब को दिवाने आम तक पहुँचने में कोई दिक्कत ना है अब तो बता दीजिए हमारा तौफा कहा है धीरच रखिये आपकी बेट है आपके जनमोच सफ से पहले आपको मिल जाएगी फरंत उस से पहले आपको रूक या बेगम की पहली सुझाना है उनका अधिकार पहले है तो उनकी बेट आपको पहले मिल जाएए पर हमें प्रसंता हुई कि आज आपने अपनी प्रजा को बेट दी खजूर की गुटली? खजूर तो रहीम को बहुत पसंद है कहा छिपा होगा ये? अच्छा तो आप यहाँ छुपकर बैठे हैं और पूरे हरम में आपको ढूंडा जा रहा है रहीम सुना नहीं आप में ये क्या फजाक है रहीम? वहाँ हरम में आपको ढूंडा जा रहा है और आप यहाँ बैठे बैठे खजूर खा रहे है खजूर बहुत मीठी है अमीजान अच्छा खजूर का मीठापन आपको याद है लेकिन जो हमने आपसे कहा था वो याद नहीं है अपने क्या कहाता हम भूल गए ठीक है लगता है सलीमा बेगम को बताना पड़ेगा बहुत खुशी होगी उन्हें कि हमने जो आपको काम दिया था वो आप भूल गए यहाँ बैठे बैठे छिप कर खजूर खा रहे हैं आप रुकिया हम अभी जाकर बताते हैं हमारी रुकिया मीजान हमारी दोलों की बीच के बाता है ना अमीजान को बीच में क्यों लाना तो बताईए आपने शेहनशा को कहां भेजाए आपने जा कहां था वो है पूरा एपिसोड देखे जी फाइपर झाल को कि बीच कॉमस घ्क एपने लेखे